नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वर्ष महाशिवरात्रि 11 मार्च को मनाई जाएगी। महाशिवरात्रि शिव भक्तों के लिए सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र त्योहार है। प्राचीन ग्रंथों के अनुसार इस दिन मां पार्वती और शिवजी का विवाह संपन्न हुआ था। इसी कारण इस पर्व का सबसे बड़ा महत्व है। महादेव के भक्त महाशिवरात्रि के दिन शिव मंदिर में जाकर शिवजी की विधि विधान से पूजा करते हैं। साथ ही रात भर जागकर शिवजी के मंत्रों का जाप करते हैं। शिवजी की विशेष कृपा पाने के लिए इस रात्रि में जागने का विधान किया गया है। इसलिए अगर आप भी शिवजी की कृपा पाना चाहते हैं तो इस दिन रात भर जागकर ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप अवश्य करें। शास्त्रों में महाशिवरात्रि के दिन कुछ कामों को करने से वर्जित माना गया है। जो भी मनुष्य शिवरात्रि के दिन ऐसे काम भूल से भी करता है तो उसे शिव पूजा का कोई फल प्राप्त नहीं होता। कुछ काम तो ऐसे हैं जो शिव जी को क्रोध दिला सकते हैं, इसलिए आप इस महाशिवरात्रि के अवसर पर ये काम कभी न करें और शिव जी की कृपा प्राप्त करें। शिव जी तो भोलेनाथ है, वे अपने भक्तों को जल्दी ही क्षमा प्रदान करते हैं। आपसे जाने अनजाने में कोई पाप हुआ है तो महाशिवरात्रि के दिन जागरण करके शिवजी से क्षमा मांगकर पाप मुक्त हो सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं महाशिवरात्रि के दिन कौन से काम नहीं करने चाहिए। सबसे पहली बात, मांस मदिरा का सेवन। दोस्तों, महाशिवरात्रि एक पवित्र दिन है। इस दिन किसी भी प्रकार के मादक पदार्थों के सेवन से बचना चाहिए। साथ ही इस दिन मांस का सेवन करने की मनाही की गई है। इस दिन उपवास अवश्य रखें और किसी भी प्रकार का व्यसन ना करे, जैसे शराब, तंबाकू, गुटखा इत्यादि। तभी आप शिवजी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। दूसरी बात, पशु हत्या। महाशिवरात्रि के दिन किसी भी पशु के साथ किसी भी प्रकार की हिंसा करना पाप माना गया है। शिवजी पशुपतिनाथ है, वे सभी पशुओं के पालनहार है। अगर इस दिन कोई पशु अथवा प्राणियों पर अत्याचार करता है तो उसे शिवजी के क्रोध का ही सामना करना पड़ सकता है। तीसरी बात, स्त्री का अपमान। शिवजी का अर्धनारीश्वर स्वरूप स्त्री शक्ति को दर्शाता है। शिवरात्रि के दिन किसी भी स्त्री के विषय में अपशब्द ना कहे और उसके साथ हिंसा ना करे, नहीं तो उस पुरुष को शिवजी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। महाशिवरात्रि के दिन भूल से भी किसी स्त्री को कष्ट ना पहुंचाए। चौथी बात, देर तक सोना। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की कृपा पाने के लिए सुबह जल्दी जागकर स्नान आदि करके शिव मंदिर में जाकर शिव जी के दर्शन करने चाहिए। इस दिन देर तक सोने वाले, स्नान न करने वाले लोग शिव जी की कृपा से वंचित रह जाते हैं। पांचवी बात, शिव जी पर ना चढ़ाई ये चीजें। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी पर तुलसी, केवड़े का फूल, उबला हुआ दूध, हल्दी कुमकुम नहीं चढ़ाना चाहिए। केवल बेलपत्र, कच्चा दूध और धतूरे का फूल चढ़ाना चाहिए। शिव जी आपसे अवश्य ही प्रसन्न होंगे। छठी बात, पैसे की धोखेबाजी। महाशिवरात्रि के दिन कभी किसी के साथ पैसे को लेकर धोखेबाजी ना करे। चोरी करना, दूसरों का धन लूटना पाप की श्रेणी में आता है। किसी गरीब के साथ धोखेबाजी करने वाले मनुष्य को शिव जी भयंकर दंड देते हैं, अतः इस दिन ऐसा भूल से भी ना करे।
सातवीं बात, क्रोध न करे। महाशिवरात्रि के दिन मन को जितना हो सके शांत रखने का प्रयास करें। इस दिन झूठ बोलना, क्रोध करना अशुभ माना गया है। क्रोध से मन में विकार उत्पन्न होता है, अतः इस दिन शांत रहकर ही शिव जी का पूजन करें, तभी शिव जी आप पर प्रसन्न होंगे। आठवीं बात, काम क्रीड़ा। महाशिवरात्रि पवित्र त्योहार है। इस दिन स्त्री और पुरुष को काम क्रीड़ा करनी नहीं चाहिए। इस दिन मन और शरीर पर संयम रखे और किसी भी अपवित्र कार्य को ना करे। काम क्रीड़ा करने के पश्चात पूजा करने से उस पूजा का फल प्राप्त नहीं होता है, बल्कि इसके विपरीत फल ही प्राप्त होते हैं। नवी बात, याचक को खाली हाथ न जाने दे। महाशिवरात्रि के दिन अगर आपके द्वार पर कोई याचक भिक्षा मांगने आता है तो उसे खाली हाथ न जाने दे, उसे कुछ न कुछ दान अवश्य करे। इस दिन द्वार से किसी को खाली भेजना अशुभ माना गया है, इसलिए ऐसा ना करे। तो दोस्तों, ये थे वो नौ काम जो महाशिवरात्रि के दिन मनुष्य को नहीं करने चाहिए। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।